क्लास टेन का जो आपका चैप्टर है physics का, चैप्टर नंबर वन का, इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को बताऊंगा। दोस्तों बातों को ध्यान से सुनिएगा, अगर आप बातों को समझते हैं तो सारे क्वेश्चंस आपको आसानी से याद होंगे। तो यहाँ पर देखिए और क्वेश्चंस को समझिए, यहाँ पर क्या बोल रहा है। यहाँ पर देखिए, प्रकाश की किरण गमन करती है। दोस्तों ये जो प्रकाश की किरण है, ये किरण किस तरह से गमन करती है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। यहाँ पर देखिए, सीधी रेखा में प्रकाश की जो ये किरण है, ये किरण सीधी रेखा में गमन करती है, ये हमेशा याद कर लीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, आगे बढ़िए। यहाँ पर देखिए, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। दोस्तों आपने मोटरसाइकिल, कार, ट्रक जो भी गाड़ी है, इन गाड़ियों में आपने साइड मिरर देखे होंगे। साइड मिरर क्या होता है, देखिए ये जो आईना लगा होता है, दो आईना लगा होता है दोनों तरफ, आपको बताना है कि उस आईना में कौन सा दर्पण का उपयोग होता है। तो यहाँ पर देखिए उत्तल दर्पण, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा उत्तल दर्पण। यहाँ पर देखिए मोटर गाड़ी के चालक के सामने उत्तल दर्पण का उपयोग होता है या फिर उत्तल दर्पण लगा होता है, ये हमेशा याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर देखिए समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। दोस्तों आप समतल दर्पण देखे हैं क्या? देखिए आपके घर में जो आईना है ना, आईना जिसमें आप चेहरा देखते हैं, तो वह एक समतल दर्पण है। आपको बताना है कि उस समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब यानी कि जो फोटो है वो फोटो कैसा होता है। यहाँ पर देखिए काल्पनिक, यहाँ पर देख रहे हैं ये काल्पनिक जो है, ये काल्पनिक समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। दोस्तों ये लेंस की क्षमता है, इस क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। यहाँ पर देखिए डायोप्टर, ये डायोप्टर है, ये लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है डायोप्टर, इसे याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्रों को कहा जाता है। दोस्तों प्रकाश की जो किरण है, आपको मैंने बताया था कि प्रकाश की किरण जो है सीधी रेखा में गमन करती है, तो ये जो पथ है इसी पथ को दर्शाने वाले चित्रों को क्या कहा जाता है, फिगर को क्या कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए किरण आरेख। इसे अच्छे से एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए। प्रकाश के किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्रों को किरण आरेख कहते हैं, इसे याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं। दोस्तों प्रकाश का जो किरण है, इसका जो ग्रुप है, ठीक है, समूह जो है, इसको आप क्या बोलिएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, किरण पुंज। यहाँ पर देखिए, प्रकाश के किरणों के समूह को हम किरण पुंज कहते हैं, इसे याद कर लीजिए। अब इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, उत्तल लेंस को कहते हैं। दोस्तों ये उत्तल लेंस है, इसको क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अभिसारी लेंस। दोस्तों ये उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस को हम अभिसारी लेंस भी कहते हैं, इसे हमेशा याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पर कुछ बेसिक बातें हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट को आप थोड़ा मजबूत कर लीजिए। आखिर ये इस उत्तल लेंस को हम अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं? तो कोई तो बात होगा, कुछ तो बात होगा ना। तो यहाँ पर देखिए, समझिए बातों को। ये उत्तल लेंस है, जिस जब इस उत्तल लेंस से प्रकाश की किरणें गमन करेगी और जब इस उत्तल लेंस को पार करेगी तो सारी जो किरणें हैं एक बिंदु पर अभिसारित हो जाती है, ठीक है। इसीलिए हम उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, इसे याद रखिए, क्योंकि सारी किरणें एक बिंदु पर जाके अभिसारित हो जाती है, ठीक है। अब आगे देखिए, यहाँ पर अवतल लेंस को कहते हैं। दोस्तों अवतल लेंस के बारे में यहाँ पर पूछ रहा है। देखिए अवतल लेंस को हम अपसारी लेंस भी कहते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। यहाँ पर भी कुछ बेसिक बातें हैं, जैसे कि मैंने फिगर बना दिया अवतल लेंस का, ठीक है। प्रकाश की किरण यहाँ से पार करेगी, ये सारी जो किरणें हैं ये फैल जाएगी, विभिन्न दिशाओं में फैल जाएगी, ठीक है, मतलब अपसारित हो जाएगी। इसीलिए अवतल लेंस को हम अपसारी लेंस कहते हैं। यहाँ पर इसे अच्छे से पढ़ लीजिए, अवतल लेंस को हम अपसारी लेंस कहते हैं, इसे याद रखिएगा। अब ये क्वेश्चन को देखिए, किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? दोस्तों आपको उस दर्पण का नाम बताना है जिससे वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उत्तल दर्पण। देखिए उत्तल दर्पण जो होता है ना, इसमें वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, इसे याद कर लीजिए अच्छे से। दोस्तों आपको मैंने बताया था कि जो गाड़ी होते हैं, चाहे मोटरसाइकिल हो, कार हो, ट्रक हो, जो भी गाड़ियां हैं, सब गाड़ियों में साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। लेकिन क्यों उपयोग होता है? देखिए उत्तल दर्पण जो होता है ये किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो बहुत ही छोटा बनाता है, जिससे क्या होता है कि बहुत ही बड़े क्षेत्र का प्रतिबिंब बन जाता है छोटे से मिरर में, ठीक है। इसीलिए इस बात को हमेशा याद रखिए कि उत्तल दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर देखिए, इस क्वेश्चन को समझिए, यहाँ पर क्या है देखिए, किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? दोस्तों आपको उस दर्पण का नाम बताना है जिससे वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब मतलब बड़ा फोटो बनता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अवतल दर्पण। दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि दाढ़ी, यहाँ पर देखिए लिख देता हूँ, दाढ़ी बनाने वाला जो दर्पण होता है उसमें अवतल दर्पण का उपयोग होता है। आखिर क्यों दाढ़ी बनाने वाले दर्पण में अवतल दर्पण का उपयोग होता है? कोई तो बात होगा। देखिए होता यह है कि दोस्तों अवतल दर्पण जो है ये वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है, जिससे कि दाढ़ी का जो बाल होता है, छोटा छोटा बाल होता है, अब जो बड़ा प्रतिबिंब बनाता है इससे क्या होता है कि वो बाल आसानी से दिख जाता है, क्योंकि दाढ़ी का बाल छोटा होता है। लेकिन अवतल दर्पण क्या करता है, छोटा का बड़ा प्रतिबिंब बना देता है। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिए, जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अभिलंब के निकट, ऑप्शन बी अभिलंब के निकट। यहाँ पर देखिए प्रकाश की जो किरण है ये जब हवा से कांच में प्रवेश करेगी, ठीक है, तब वह क्या होगा, उसका डायरेक्शन क्या होगा, दिशा क्या होगा, तो अभिलंब के निकट मुड़ जाएगी। इसे हमेशा याद रखिए। लेकिन आपसे पूछे कि जब प्रकाश की किरण कांच से हवा में प्रवेश करेगी तब क्या होगा, तब उसका राइट आंसर होगा जस्ट उल्टा, अभिलंब के दूर। ठीक है, लेकिन यहाँ से आपसे पूछ रहा है, यहाँ पर आपसे क्या पूछ रहा है कि प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तब क्या होगा, तो अभिलंब के निकट मुड़ जाती है। इसे याद कर लीजिए। अब यहाँ पर देखिए साइड मिरर, यहाँ पर देखिए साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। दोस्तों गाड़ियों में जो साइड मिरर लगा होता है उसमें कौन सा दर्पण लगा होता है वो आपको बताना है। ये तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तल दर्पण। साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण प्रयुक्त होता है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन देखिए, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? दोस्तों जो सूक्ष्मदर्शी होता है, सूक्ष्मदर्शी होता है, सरल सूक्ष्मदर्शी, इसमें कौन से लेंस का उपयोग होता है वो आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तल लेंस। यहाँ पर देखिए सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस का उपयोग होता है, इसे हमेशा याद रखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमको सपोर्ट कीजिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो और भी लाऊं। और दोस्तों इस चैनल के द्वारा मैं क्लास टेन का तैयारी करवाता हूं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। And thank you.